साथियों नमस्कार। मैं अपने मालती ऑर्चर्ड से आज आपके बीच आया हुआ हूँ। आप देख सकते हैं कि लगभग हमारा जो एप्पल है ये तैयार है और आप इसका कलर देख सकते हैं, साइज मुझे लगता है कि अभी लगभग एक हफ्ता और है इसको मैच्योर होने में, तब हम इसकी हार्वेस्टिंग शुरू करेंगे। आ, देख सकते हैं कि फ्रूट क्वालिटी बहुत अच्छी है, एकदम अच्छा फ्रूट हो रहा है। और आप देख सकते हैं कि कलर बहुत अच्छा कलर इस बार इसने ऑब्टेन किया हुआ है। तो मार्केट के हिसाब से मुझे लगता है कि ये बहुत अच्छा कलर है। जल्दी ही हम इसकी हार्वेस्टिंग करेंगे। थोड़ा सा और क्लोज में आपको लेके जाता हूँ। ये देखिए, तो एक छोटा सा मॉडल हमारा यहाँ पर ये है जो कि फ्रूटिंग में आ गया है। आ, ये आप देख सकते हैं एम नाइन rootstock पर हमने इसको लगाया हुआ है। हालांकि और इसमें कुछ काम करने की और ज़्यादा ज़रूरत है, लेकिन मेरा संदेश खास करके पहाड़ के युवाओं से, ये एक आजीविका का सशक्त साधन बन सकता है। तो और जो हमारे डिपार्टमेंट ऑफ Hortlculture के प्रयास हैं वो भी बड़े अच्छे प्रयास हैं इसको प्रमोट करने के लिए। तो सेब की खेती एक वरदान साबित हो सकती है यहाँ के खास करके युवाओं के लिए। तो रिवर्स माइग्रेशन का एक सशक्त उपाय अगर मैं कहूँगा तो इस तरीके का जो Advanced Hortlculture है वो हो सकता है। आप देख सकते हैं पूरा जो अभी तीसरे साल में हमारा ये फ्रूट है और पूरा ये फलों से अभी लदा हुआ है। और इस तरीके के मैं एप्पल ही नहीं और प्रजातियों के बारे में भी बात करूँगा, जिसमें कि प्लम है, एप्रिकॉट है। तो इस तरीके की जो Hortlculture है उसकी प्रजातियों को लगाया जाए और ख़ास करके यहाँ के युवाओं का ट्रेनिंग और कैपेसिटी बिल्डिंग बड़े स्केल पे हो। इसमें हमारी यूनिवर्सिटीज़ हैं, हमारे रिसर्च इंस्टीट्यूशंस हैं, एक बड़ा रोल अदा कर सकते हैं। और बहुत ही अच्छा फ्रूट ये अभी बना हुआ है, आप देख सकते हैं। मुझे लगता है कि ये फ्रूट नहीं लगा हुआ है, ये एक आजीविका का साधन पहाड़ के लिए लगा हुआ है। तो हमारा भी एक छोटा सा प्रयास है इस क्षेत्र में कि जो खासकर हमारे युवा हैं वो इसे अपनाएं और जहाँ पर भी हमारी ज़रूरत होती है, हमारे गाइडेंस की ज़रूरत होती है या हमारे सहयोग की ज़रूरत होती है, हम हमेशा आपके मध्य रहेंगे। हाँ, तो आइए हाथ मिलाएं और एक अच्छा उन्नत Uttarakhand अगर मैं बात करूंगा तो इस तरीके से हम बना सकते हैं। इस छोटे छोटे प्रयासों को करके हम बना सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, और जब हार्वेस्टिंग के लिए हम आएंगे तब दोबारा से आपके बीच कुछ नई जानकारियों के साथ आएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय Uttarakhand.